Welcome to Rajmith study, मैं हूं अभिषेक और आज हम लोग सॉल्व करने वाले हैं class 10 का chapter 1 जिसका नाम है रियल नंबर। और रियल नंबर की exercise 1B को आज हम लोग सॉल्व करेंगे। इस एक्सरसाइज में क्वेश्चन आपसे कहेगा कि एलसीएम फाइंड करो और एचसीएफ फाइंड करो। एलसीएम और एचसीएफ तो आपको पता ही होगा ये होते क्या, क्योंकि पिछली क्लास में आप लोगों ने पढ़ा है। आज हम आपको बताएंगे इन्हें फाइंड कैसे किया जाता है। और एक चीज़ नोटिस जरूर करना या फिर दिमाग में आपने रखना कि ये जो आज exercise 1B कर रहे हैं ना, ये एक्सरसाइज इंपॉर्टेंट है और इसी से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखो एलसीएम और एचसीएफ तो फाइंड आप कर ही लेते होगे, कैसे किया जाता है, नहीं कर, कर पा रहे होगे हम आपको बता देंगे। बट यहाँ पर कुछ ऐसे क्वेश्चन होंगे जिन क्वेश्चन में कहीं नहीं लिखा होगा कि आपको एलसीएम फाइंड करना है कि एचसीएफ फाइंड करना है। ये एक पैटर्न है क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन के पैटर्न को समझना पड़ेगा। ये सब हम आपको आज समझा देंगे। अगर फिर भी कहीं कोई डाउट होता है तो कमेंट करके हमसे पूछ लेना, हम इसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो बना देंगे जिसमें अच्छे से क्लियर से समझाएंगे कि एचसीएफ कब फाइंड किया जाता है और एलसीएम कब फाइंड किया जाता है। क्लियर है? और इस वीडियो का लाइक टारगेट है 100 लाइक, 100 लाइक करवा देना। कमेंट करके जरूर पूछो कोई डाउट है। Now come to the solution of exercise 1B। Exercise 1B की शुरुआत के तीनों क्वेश्चन सेम है। इन सभी क्वेश्चन में आपको products of its prime factor आपको नंबर दे दिया गया और कहा जा रहा है इन नंबर को products of its prime factor के फॉर्म में लिखो। आपको फैक्टराइजेशन करना आता है ना, बस वही यहाँ पर आपको करना है और करके जो भी आपको नंबर मिलेंगे उन्हें लिख देना, वही आंसर हो जाएगा। कैसे किया जाता है उसे देखो। यहाँ लिखा 429, 429 को हम लोग कैसे प्राइम फैक्टर करेंगे? सिंपल है, ये किससे डिविजिबल है, 3 से, तो करो 3 वन ज़ा हो जाएगा हमारे पास 3, 3 4 ज़ा 12, 3 3 ज़ा 9। 143 ये किससे चला जाएगा, ये हमारा चला जाएगा किससे, 11 से। 11 से करोगे तो 13 टाइम जाएगा, तो यहाँ पर 13 आ जाएगा, यहाँ पर भी 13 और यहाँ पर हो गया 1, हो गया सॉल्व। अब आपको बस लिखना है कि जब हमने 429 को प्राइम फैक्टराइजेशन से हेल्प से इसे सॉल्व किया तो हमें जो नंबर मिले वो 3 इंटू हो गए हमारे पास 11 इंटू हो गया हमारे पास 13, बस यही आंसर है इसका। अब क्वेश्चन सेकंड को देखो, यहाँ पर कह रहा है 5000 है, इसको सॉल्व करो। तो 5000 को सॉल्व करने के लिए आप इसको डिवाइड करो, किससे जाएगा ये 5 से, 5 वन ज़ा 5, ये डबल जीरो, फाइव वन ज़ा फाइव। अब देखो 1001, अब ये किससे चला जाएगा 7 से, 7 वन ज़ा हो गया हमारे पास 7 और यहाँ पर आ गया हमारे पास कितना 30, 7 थ्री ज़ा सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट और फिर 21 और 7 थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, तो 143। अभी हमने ऊपर देखा 143 11 से जाता है, कितने टाइम, 3 टाइम, और यहाँ पर आ गया हमारे पास 3 और ये हो गया हमारे पास 1। गॉट इट। तो हमने देखा 5005 है हमारे पास, इसको जब सॉल्व किया तो 5 इंटू हमें क्या मिला 7 इंटू 11 इंटू 13, 11 इंटू हमें 13 मिल गया। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर सेकंड का हमारा आंसर। अब क्वेश्चन जो थर्ड है इसमें कहा जा रहा है आपसे 2431, इसको भी ऐसे ही करना है 2431। अब 2431 ये किससे जाएगा, ये 11 से डिविजिबल है, बिल्कुल 11 से जाएगा। 11 टू ज़ा ट्वेंटी टू, 11 टू ज़ा ट्वेंटी टू और 11 वन ज़ा हो जाएगा 11, 221 हमें मिल गया।
अब हम लोग इसे थ्री थर्टीन से सॉल्व करेंगे, ठीक है। थर्टीन से करेंगे तो ये सेवनटीन टाइम चला जाएगा और यहाँ पर हमें सेवनटीन मिल जाएगा। अब देखो यहाँ पर हम ये करके तो आपको दिखाएंगे नहीं कि ये कैसे हो रहा है, thirteen into seventeen, thirteen into sixteen नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर फालतू का टाइम वेस्ट होगा। ये बहुत ही बेसिक चीज़ है, ये आप लोगों ने क्लास सिक्स में, फिफ्थ में और एट्थ में भी पढ़ा है, ठीक है, नाइन्थ में भी पढ़ा है और टेंथ में आप हो ही अब, तो अब ये खुद से कर सकते हो। अगर प्रॉब्लम आ रही है तो हमें बताना, इसके लिए हमें अलग से एक वीडियो बना देंगे। अब इसको रिप्रेजेंट कैसे करना, two thousand four hundred thirty one, ये समझ लो ये आपका अभी वार्म अप चला है, ये शुरुआत के तीन क्वेश्चन वार्म अप है, चौथा क्वेश्चन थोड़ा और अच्छा आएगा, फिर उसके बाद जितने भी क्वेश्चन मिलेंगे वो बढ़िया लेवल के मिलने वाले हैं। यहाँ पर आपको सिर्फ ये याद दिलाया जा रहा है कि आपने ये पढ़ रखा है और इन्हें सॉल्व कैसे किया जा रहा है, बस इतना ही है इनमें। ये कभी क्वेश्चन आते ही नहीं एग्जाम में, या फिर वन नंबर एमसीक्यू में भी ये नहीं आएगा कभी। अब क्वेश्चन नंबर फोर को देखो, अब जो क्वेश्चन आने वाले हैं एमसीक्यू में हो सकता है ये वाले क्वेश्चन आपके आ जाए। यहाँ कहा जा रहा है using prime factorization find the HCF and LCF. कह रहा है प्राइम फैक्टराइजेशन, सॉरी यहाँ पर फैक्टराइजेशन यूज़ करना है ये, ओके, और इसकी हेल्प से इन नंबर का हमें एलसीएम और एचसीएफ दोनों ही फाइंड करने हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखो थर्टी सिक्स, ये किससे डिविजिबल है, टू से, टू से कर दिया, टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू नाइन ज़ा एटीन, फिर थ्री से करेंगे ये थ्री, ये थ्री और यहाँ पर वन, यहाँ पर एट्टी फोर, एट्टी फोर को हम लोग करेंगे टू से, टू फोर फिर टू फिर टू, यहाँ पर हो गया हमारे पास टू, यहाँ पर हो गया वन, थ्री से करेंगे थ्री सेवन ज़ा, ओके, और यहाँ पर आ गया सेवन, यहाँ पर हो गया वन। तो हमने देखा जब हमने थर्टी सिक्स को सॉल्व किया तो हमें क्या मिला, two into two into three into three. अभी आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर टू दो बार है तो टू की पावर टू लिख सकते हैं, इंटू थ्री भी दो बार है तो थ्री की पावर हमने थ्री टू लिख दी, कोई दिक्कत है यहाँ पर नहीं ना। अब ऐसे ही यहाँ पर आ जाओ एट्टी फोर, एट्टी फोर को जब हम लोगों ने सॉल्व किया तो यहाँ पर हमने देखा टू इंटू टू इंटू है हमारे पास थ्री इंटू सेवन है। अब देखो टू दो बार है तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं टू की पावर टू इंटू थ्री एक बार है, इसको ऐसे लिख दो और सेवन है इसको ऐसे लिख दो। अब इसको ध्यान से देखो, हमें सबसे पहले क्या फाइंड करना है, H C F, H C F. अब एच सी एफ होता है क्या, एच सी एफ का मतलब समझ लो कि जो भी हमें नंबर मिले हैं उन नंबर में कॉमन होना चाहिए, दोनों में नंबर कॉमन होना चाहिए। यहाँ पर आप देख पा रहे हो टू है और यहाँ पर भी टू है, कॉमन है। अब दूसरा स्टेप क्या होगा, हमें जिसकी पावर कम होगी ना उसी नंबर को लेना है। इन दोनों में पावर आप देख पा रहे हो सेम है तो सिंपल सा वही लिख दो, वरना अगर इसकी पावर कम ज़्यादा जिसकी भी कम होती उसी को लिखते। जैसे कि यहाँ पर थ्री देख पा रहे हो, थ्री की पावर टू है और यहाँ पर थ्री की पावर कुछ नहीं है, कुछ नहीं इसका मतलब वन, तो यहाँ पर थ्री की पावर टू ये ज़्यादा है ये कम है, और एच सी एफ वाले में जिसकी पावर कम होती है उसी को ही लिखते हैं, ठीक है। पहले देखते हैं क्या क्या कॉमन है, फिर जो कॉमन मिलता है उसमें देखते हैं किसकी पावर कम है, वही ले लेते हैं, वही हो जाता है हमारा एच सी एफ। ये एच सी एफ हो गया।
अब एलसीएम की बात करें, एलसीएम में क्या होता है? एलसीएम में भी यही होता है। पहले देखेंगे क्या क्या हमारे पास कॉमन है। हमने देखा यहाँ भी टू है, यहाँ भी टू है। अब एलसीएम वाले केस में जिसकी पावर ज़्यादा होती है ना उसको हम लोग लिखते हैं। तो यहाँ पर पावर सेम है तो इसको ऐसे ही लिख दो। अब इन दोनों में से पावर किसकी ज़्यादा है, थ्री की पावर टू, तो इसको हमने ऐसे लिख दिया। अब बच क्या रहा है सेवन, तो इसको ऐसे लिख दो, बस हो गया सॉल्व। अब देखो टू का पावर टू मतलब हो गया फोर, फोर इंटू थ्री, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। यहाँ पर हो गया हमारे पास थ्री टू टू ज़ा फोर और थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री नाइन ज़ा फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, ये हो गया थर्टी सिक्स इंटू हो गया हमारे पास यहाँ पर सेवन। अब ये थर्टी सिक्स इंटू हमारे पास सेवन है तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास टू हंड्रेड फिफ्टी टू हमें यहाँ पर मिल गया। ये हमारा एच सी एफ हो गया और ये हमारा एल सी एम हो गया। हमें यही फाइंड करना था और यही हो गया इस क्वेश्चन का हमारा आंसर। और हाँ, आगे क्वेश्चन ने क्या कहा है कि आपको इनको वेरीफाई भी करके देखना है। कैसे? एच सी एफ इंटू हमने कर दिया L C M equals to कर दिया हमने product of product of two number, या फिर बोलो गिवन नंबर, गिवन नंबर। ये वेरीफाई करने के लिए कहा है। अब कह रहा है जो एच सी एफ आया है उसका मल्टीप्लाई करो एल सी एम के साथ। एच सी एफ हमारे पास है ट्वेल्व और एल सी एम आया हमारे पास two hundred fifty two. Got it. Product of two number, product of two number मतलब थर्टी सिक्स इंटू कर दो यहाँ पर एट्टी फोर। अब आप क्या करो, इसका मल्टीप्लाई करो और इसका मल्टीप्लाई करो, जो आएगा ना सेम दोनों होंगे। मतलब देखो यहाँ पर इसका मल्टीप्लाई करते हैं, सिक्स फोर जा हो जाएगा हमारे पास ट्वेंटी फोर, फोर यहाँ पर हो गया हमारे पास टू और यहाँ पर हो गया थ्री फोर जा ट्वेल्व, थर्टीन फोर्टीन इंटू यहाँ पर हो गया हमारे पास फाइव एट जा फोर्टी, फाइव फाइव सिक्स जा फोर्टी एट, तो यहाँ पर एट, यहाँ पर हो गया फोर और यहाँ पर हो गया हमारे पास ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी एट, यहाँ पर हो गया टू एट। अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो हमें यहाँ मिल जाएगा फोर, यहाँ पर हो गया हमारे पास कितना टू एट नाइन टेन और ये हो गया थ्री, थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर। अब देखो इसमें जो थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर आया ना, तो इसको भी मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फोर ही आएगा, आप करके देख लेना। और हाँ, अगर मल्टीप्लाई करने में दोनों ही अलग आ रहे हैं तो इसका मतलब हो रहा है कि आपने कहीं ना कहीं एलसीएम और एचसीएफ लेने में गड़बड़ी की है, या फिर आपने फैक्टराइजेशन करने में गड़बड़ी की है, इसलिए डिफरेंस आ सकते हैं, बट डिफरेंस नहीं आता है हमेशा। अगर आ रहा है तो आपने कुछ ना कुछ गलत किया है। क्वेश्चन फोर का फर्स्ट पार्ट समझ में आ गया। अब इसी के सेकंड पार्ट में आ जाओ। यहाँ पर जो सेकंड पार्ट है इसमें हमें जो नंबर गिवन है उसको सबसे पहले लिख लेते हैं। यहाँ पर हमें क्या गिवन है, ट्वेंटी थ्री और थर्टी वन। यहाँ पर देख पा रहे हो ट्वेंटी थ्री है, थर्टी वन। अच्छा ये हमको बता दो कि ट्वेंटी थ्री का फैक्टर क्या होंगे। ट्वेंटी थ्री किसी की टेबल में आएगा? हाँ, आप कहोगे वन की टेबल में आएगा, लिख दिया फिर हमने वन। और आप कहोगे भैया ट्वेंटी थ्री खुद की भी टेबल में आएगा, और किसी टेबल में तो आएगा ही नहीं। और यहाँ पर हो गया हमारे पास थर्टी वन, थर्टी वन ये किसी की टेबल में आएगा, थर्टी वन भी किसी की टेबल में नहीं आएगा, तो आप कहोगे वन में आएगा, और या फिर किस में आ जाएगा, एक खुद की टेबल में थर्टी वन में आएगा। बस इसके अलावा और ये दो नंबर कहीं भी नहीं मिलने वाले। अब इन दोनों नंबर का हमें एलसीएम निकालना है, एल सी एम।
अच्छा, इन दोनों नंबर का अगर एलसीएम निकाल लेंगे तो एलसीएम क्या हो जाएगा बताओ। ओके, यहाँ पर हमने क्या बताया था कि जो भी नंबर कॉमन होंगे एलसीएम में वो लिख लेना है और जो कॉमन नहीं होंगे वो भी लिखना है। तो इसमें कॉमन तो है नहीं, तो बचा क्या हमारे पास ट्वेंटी थ्री और इंटू हमें क्या दिख रहा है यहाँ पर थर्टी वन, यहाँ पर कर दिया हमने थर्टी वन। तो यहाँ पर एलसीएम हमारा हो गया twenty three into thirty one, इसको छोड़ दो। अब एच सी एफ बताया, एच सी एफ में एक ही चीज़ होती है, क्या? सबसे पहले कॉमन देखा जाता है। कॉमन इसमें क्या दिख रहा है हमें, वन दिख रहा है तो वन लिख दिया। वन के अलावा और कुछ कॉमन नहीं है तो कुछ लेंगे ही नहीं। एच सी एफ का बस एक सिंपल सा रूल है, कॉमन होना चाहिए, कॉमन होने के बाद जिसकी पावर छोटी है उसको लिख लेना है। और एलसीएम का रूल होता है कि भैया कॉमन देखो, कॉमन जो भी मिल रहा है और उसकी पावर जिसकी बड़ी है वो लिखो और जो बच रहा है उनको भी लिख लो। ये होता है एलसीएम और H C F, LCM H C F, ये क्या लिख दिया है। ओके, इतनी बात क्लियर समझ में आ गई। चलो अब यहाँ पर ट्वेंटी थ्री इंटू थर्टी वन, तो इसको हम लोग जब सॉल्व करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, यहाँ पर, यहाँ पर हमें मिल जाएगा सेवन हंड्रेड थर्टीन मिल जाएगा, आप करके ज़रूर देख लेना। और एच सी एफ हमें मिल गया यहाँ पर वन, क्लियर। अब इसे वेरीफाई करना है, तो वेरीफाई कैसे करते हैं, LCM into H C F, seven hundred thirteen into one equals to product of given number. Given number है ट्वेंटी थ्री और थर्टी वन, तो ट्वेंटी थ्री और यहाँ पर हो गया हमारे पास थर्टी वन। मल्टीप्लाई करके देखना, यहाँ पर सेवन हंड्रेड थर्टीन ही मिलेगा और यहाँ पर सेवन हंड्रेड थर्टीन हो गया और यही हो गया क्वेश्चन नंबर सेकंड का हमारा आंसर। समझ में आ गया। अब इसके थर्ड वाले में आ जाओ, इसमें हमें क्या गिवन है, इसमें हमें गिवन है ninety six four hundred four, ninety six और फोर हंड्रेड, यहाँ पर हो गया हमारे पास फोर, क्लियर। ओहो फोर थाउजेंड फोर हो गया ये तो। अच्छा, अब नाइन्टी सिक्स फोर थाउजेंड फोर को कैसे करोगे, तो यहाँ पर लिखो नाइन्टी सिक्स सबसे पहले, अब इसके फैक्टर निकाल लो, तो यहाँ पर ये टू से जाएगा, टू फोर ज़ा एट, टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर टू से करो टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, फिर टू से करो यहाँ पर वन टू, टू सिक्स ज़ा टू थ्री ज़ा, फिर यहाँ पर थ्री थ्री, यहाँ पर हो गया वन। अब यहाँ पर देखो फोर हंड्रेड फोर है, ये किससे जाएगा हमारा टू से, टू वन ज़ा और टू वन ज़ा, सॉरी टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर, फिर टू से करो तो यहाँ पर आ गया वन ज़ीरो, यहाँ पर आ गया हमारे पास वन। यहाँ पर आप देख पा रहे हो वन ज़ीरो वन। अच्छा वन ज़ीरो वन ये किससे हमारा डिविजिबल है, ये किसी से डिविजिबल है नहीं, अब ये किसी से डिविजिबल नहीं तो इसको वन ज़ीरो वन ही हम लोग लिख देंगे और यहाँ पर वन कर दिया। यहाँ पर हमने लिखा नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स को जो हमने सॉल्व किया तो हमें क्या मिला, एक दो तीन चार और यहाँ पर पाँच, इसका मतलब टू की पावर यहाँ पर हमने फाइव लिख दिया, ठीक है, इन टू यहाँ पर क्या हो गया हमारे पास थ्री। जब हमने वन फोर ज़ीरो फोर को जब सॉल्व किया तो हमने देखा दो बार टू है तो इसको हम लोग टू की पावर टू लिख देते हैं, इंटू हमने कर दिया यहाँ पर वन ज़ीरो वन कर दिया, ये हमें मिल गया, क्लियर हो गया। अब हम लोग निकालते हैं एच सी एफ और एल सी एफ। सबसे पहले देखेंगे एच सी एफ, एच सी एफ का क्या रूल होगा, सबसे पहले देखना है आपको कॉमन। तो इसमें कॉमन क्या दिख रहा है, टू और टू, और इन दोनों में जिसकी पावर कम होगी वही एच सी एफ होगा। पावर टू की कम है, टू की पावर टू ये कम है, यहाँ पर लिख दिया और बोल दिया ये हमारा एच सी एफ है। अब हम लोग लिखेंगे L C M. L C M क्या है, एल सी एम में पहले देखो सबसे कॉमन क्या है, कॉमन दिख रहा है हमें टू, और इसकी पावर इसमें ज़्यादा है वही ले लो, टू की पावर फाइव वो। अब जो नंबर बच रहा है उन्हें भी लिख लो, थ्री बच रहा है और वन ज़ीरो वन बच रहा है, इसको भी लिखा। अब एच सी एफ टू की पावर फोर मतलब क्या हो गया, टू की सॉरी टू की पावर टू मतलब हो गया यहाँ पर फोर। और L C M, L C M यहाँ पर करेंगे तो यहाँ पर टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू, यहाँ पर आ गया थर्टी टू इंटू कर दिया हमने थ्री ज़ीरो थ्री कर दिया। अब इसका जब हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे तो मल्टीप्लाई करने में हमें मिलेगा नाइन थाउजेंड, यहाँ पर हो जाएगा nine thousand six hundred ninety six मिल जाएगा, ठीक है। आप मल्टीप्लाई करके ज़रूर एक बार देख लेना। अब इसको आप वेरीफाई करो, तो वेरीफाई करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, L C M into H C F nine six nine six into four equals to हो जाएगा product of given numbers, product of given number ninety six into हमने कर दिया फोर ज़ीरो फोर, ठीक है। अब क्या करो, इसका इसमें मल्टीप्लाई कर दो सिंपल सा, जो भी आएगा समझ लेना वो भी यहाँ भी आ रहा है। तो आप करोगे सिक्स फोर जा twenty four, thirty six, thirty seven, thirty eight, और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास सेवन, और यहाँ पर एट आ गया और ये थ्री हो गया, ठीक है। और यहाँ पर भी सेम यही आएगा, आप मल्टीप्लाई करके देख लेना और कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। और हाँ, अगर वीडियो समझ में आ रही है, हर एक क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं, तो आप ज़रूर कमेंट करके बताओ कि हाँ समझ में आ रहा है। दोस्तों को भी शेयर किया करो ताकि उन्हें भी ये सब कुछ मिलता रहे, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। अब यहाँ पर हम लोगों ने क्वेश्चन कर लिया है। Now come to the next question. Question हमारे पास है इसी का फोर्थ पार्ट। फोर्थ में है हमारे पास 144, ओके, और है हमारे पास 198, 198। इन दोनों को अब सॉल्व करना है। तो यहाँ लिखा 144। अब 144 ये किससे डिविजिबल है, अब बताओ। ये टू से है, बिल्कुल, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू टू ज़ा, फिर ये टू से टू थ्री ज़ा सिक्स और टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, फिर टू से करो टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर टू से करो टू नाइन ज़ा एटीन, और फिर थ्री से करो थ्री थ्री थ्री, यहाँ पर हो गया वन, यहाँ पर हो गया वन नाइन और ये हो गया एट, ये हो गया हमारे पास। अब टू से करेंगे टू नाइन ज़ा एटीन, टू नाइन ज़ा एटीन, ये नाइन नाइन आ गया। अब इसे हम लोग थ्री से करेंगे तो ये हो गया थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, फिर थ्री से करेंगे ये हो गया वन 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 और यहाँ पर हो गया हमारे पास वन। क्लियर इतनी बात। हमने लिखा वन हंड्रेड फोर्टी फोर और जब इसको सॉल्व किया तो हमें क्या मिला, one two three four four बार, मतलब टू की पावर फोर, और थ्री हमारे पास दो बार है तो थ्री की पावर हो गई टू। अब यहाँ लिखा वन हंड्रेड नाइन्टी एट, इसको लिख दिया और यहाँ पर है हमारे पास टू इंटू थ्री की पावर हमने कर दी टू और इंटू कर दिया हमने यहाँ पर इलेवन, ये हो गया हमारे पास। इतनी बात क्लियर हो गई। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले एच सी एफ देखना है। H C F, H C F में क्या होगा, सबसे पहले देखो कॉमन क्या है, ये दोनों कॉमन है, पावर किस में कम है, ये वाली तो लिख दो। फिर देखा यहाँ भी थ्री है, यहाँ भी थ्री, पावर दोनों की ही सेम है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर थ्री की पावर टू ले लेंगे और कुछ भी हमें यहाँ पर नहीं करना है। अब एलसीएम पे आ जाओ। एलसीएम में हमने देखा सबसे बड़ी पावर किस में है, टू की पावर फोर, ये इसे लिखा, फिर थ्री की पावर टू ये भी लिखा, और यहाँ पर इलेवन जो बच रहा है ये भी लिख दिया। सब कुछ लिख लेते हैं एलसीएम में। ये हो गया थ्री थ्री ज़ा नाइन और नाइन टू ज़ा हो गया हमारे पास एट्टीन, यहाँ पर हो गया हमारे पास एट्टीन। ओके, तो टू की पावर फोर, तो यहाँ पर आएगा टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट और एट टू ज़ा हो गया हमारे पास सिक्सटीन। सिक्सटीन इंटू थ्री थ्री ज़ा हो जाएगा हमारे पास नाइन इंटू हो गया हमारे पास इलेवन। सिक्सटीन नाइन इलेवन ये बन जाएगा हमारे पास one thousand five hundred eighty four. आप ज़रूर मल्टीप्लाई करके देखो इसे, ठीक है। ये हो गया एच सी एफ और ये हो गया हमारा एल सी एम। कैलकुलेशन आप खुद से करो, हम आपको समझाएंगे क्वेश्चन को इजी से आसान कैसा बना, कैसे बनाते हैं, ठीक है। अब देख लो यहाँ पर हमें वेरीफाई करना है, तो वेरीफाई करने के लिए आप एच सी एफ और एल सी एम को मल्टीप्लाई करो, जो कि क्वेश्चन ने कहा है। एटीन इंटू हो गया one thousand five hundred eighty four equals to हमें क्या करना होगा, जो हमें नंबर गिवन है उनका प्रोडक्ट, प्रोडक्ट मतलब मल्टीप्लाई, मतलब one hundred forty four into one hundred ninety eight, ये हमने यहाँ पर कर दिया। अब इसका जब मल्टीप्लाई आप करोगे तो आपको मिलेगा यहाँ पर twenty eight thousand five hundred twelve. आप ज़रूर करके देखो मल्टीप्लाई, तो इसका करोगे तो भी मिलेगा twenty eight thousand five hundred twelve. Okay, तो क्वेश्चन नंबर हमारा फोर्थ कंप्लीट हो गया। अब क्वेश्चन नंबर फाइव में आ जाओ। हमने देखा वेरीफाई करने में हमारा सेम आ रहा है, आप मल्टीप्लाई करो, हम यहाँ पर मल्टीप्लाई करके बिल्कुल भी नहीं बताने वाले, टाइम बहुत लगेगा इसमें। आप खुद से करो और खुद से जब करोगे ना तो आपकी प्रैक्टिस होगी, सबसे बड़ी बात आपकी प्रैक्टिस होगी और प्रैक्टिस से ही आप परफेक्ट बन जाओगे। तो यहाँ पर हो गया थ्री हंड्रेड नाइन्टी सिक्स और फिर यहाँ पर हो गया one zero eight zero, one zero eight zero, clear हो गया। अब हमें करना क्या है, सबसे पहले थ्री हंड्रेड नाइन्टी सिक्स को लेना है और इसे देखना है किससे डिविजिबल है। ये हमारा टू से डिविजिबल है, बिल्कुल। टू वन ज़ा टू हो गया, टू नाइन ज़ा एटीन हो गया, टू एट ज़ा हो गया हमारे पास सिक्सटीन। फिर ये हमारा टू से जाएगा, फिर लिखेंगे टू नाइन ज़ा एटीन, टू नाइन ज़ा एटीन, ये थ्री से जाएगा, थ्री थ्री ज़ा थ्री थ्री ज़ा थ्री से करेंगे तो यहाँ पर इलेवन, यहाँ पर इलेवन, यहाँ पर वन, यहाँ पर हो गया वन ज़ीरो एट ज़ीरो, ये हो गया। अब इसे सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर हो गया टू फाइव ज़ा टेन, टू फोर ज़ा एट ज़ीरो, फिर टू से करेंगे टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा फोर्टीन ज़ीरो, फिर टू से करेंगे टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू फाइव ज़ा टेन। अब यहाँ पर one hundred thirty five, one hundred thirty five five से जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन हो जाएगा, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, थ्री से जाएगा, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, फिर थ्री, फिर थ्री, फिर थ्री और फिर हो गया हमारे पास वन, ये हो गया। अब यहाँ पर हो गया थ्री हंड्रेड नाइन्टी सिक्स, इक्वल्स टू यहाँ पर टू की पावर हो गई टू इंटू थ्री की पावर थ्री थ्री की पावर टू इंटू फिर यहाँ पर हमारे पास इलेवन। अब वन ज़ीरो एट ज़ीरो, अब इसको देखो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास टू की पावर थ्री, टू की पावर हो गई थ्री इंटू थ्री की पावर हो गई थ्री हमारे पास, और फिर है हमारे पास यहाँ पर फाइव। क्लियर इतनी चीज़। अब हमें करना क्या है, अब यहाँ पर हम लोग सबसे पहले एच सी एफ निकालेंगे। एच सी एफ कॉमन क्या है यहाँ पर टू और ये टू, इन दोनों में पावर किसी कम है ये वाली, तो हमने लिखा टू की पावर टू इंटू इन दोनों में कॉमन क्या है थ्री थ्री कॉमन है, है ना, और पावर किस में कम है थ्री की पावर टू इसमें, ये हो गया। अब हमने लिखा L C M, L C M equals to हो जाएगा, इसमें आप देख पा रहे हो पावर किस में ज़्यादा है टू की पावर थ्री ये, और इसमें थ्री की पावर थ्री, और फिर बच क्या रहा है इलेवन और इंटू फाइव बच रहा है। टू की पावर टू मतलब हो गया फोर, थ्री की पावर टू मतलब हो गया नाइन, फोर नाइन हो गया हमारे पास थर्टी सिक्स। यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास ओके फोर टू ज़ा एट और थ्री नाइन ज़ा थ्री नाइन ज़ा हो गया ट्वेंटी सेवन, और यहाँ पर आ गया into fifty five, twenty seven into हो गया फिफ्टी फाइव। जब इसका हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे तब हमें मिल जाएगा इलेवन थाउजेंड एट हंड्रेड एट्टी। आप मल्टीप्लाई करके ज़रूर देखना। अब ये हमें मिलेगा एलसीएम, ठीक है। अब हमें वेरीफाई करके दिखाना है, एलसीएम और एचसीएफ निकालिए। वेरीफाई करने के लिए क्या करो, एलसीएम इंटू एचसीएफ, तो थर्टी सिक्स इंटू कर दिया हमने one one eight eight zero equals to, यहाँ पर हो गया थ्री नाइन हमने कर दिया सिक्स इंटू कर दिया हमने वन ज़ीरो, और यहाँ पर हो गया हमारे पास एट ज़ीरो हो गया। अब इन दोनों का हमें मल्टीप्लाई करना है, तो मल्टीप्लाई जब हम लोग करेंगे तो यहाँ मिलेगा हमें फोर टू सेवन और यहाँ पर हो जाएगा सिक्स एट ज़ीरो, और सेम यहाँ पर भी वही मिलेगा। अगर कुछ अलग आ रहा है तो आप ना अपनी कैलकुलेशन को चेक कर लेना। तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का हमारा आंसर। अब क्वेश्चन इसी के सिक्स में आ जाते हैं। तो जो क्वेश्चन इसका सिक्स है और लास्ट है इसका, वो है one one five two, one one ये हो गया फाइव टू, और फिर है हमारे पास one six six four, one thousand six hundred sixty four है। यहाँ पर आ जाओ, वन वन हमने फाइव टू लिखा, अब यहाँ पर हमने लिखा टू, टू फाइव ज़ा हो गया टेन, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, फिर टू से करो टू टू ज़ा फोर, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर टू से करेंगे टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा टू फोर ज़ा, अब ये फिर हमारा टू से जाएगा टू सेवन ज़ा फोर्टीन और टू टू ज़ा फोर, फिर टू से करेंगे टू थ्री ज़ा सिक्स, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, फिर टू से करो टू वन टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर टू से करो टू नाइन ज़ा एटीन, फिर थ्री से, फिर थ्री, फिर थ्री, फिर यहाँ पर वन। यहाँ पर हमने लिखा one thousand six hundred sixty four.
अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये टू से जाएगा टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, फिर टू से करेंगे टू फोर ज़ा एट, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, फिर टू से करेंगे टू टू ज़ा फोर, टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर टू से करो टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, फिर टू से करेंगे टू फाइव ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर, फिर टू से करेंगे टू टू ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू, और यहाँ पर आ गया हमारे पास वन थ्री, यहाँ पर वन थ्री और यहाँ पर ये सॉल्व हो गया। अब यहाँ पर देखा जब हमारे पास one thousand one hundred fifty two था तो हमें क्या मिले थे one two three four five six seven, two की पावर सेवन इंटू थ्री दो बार हैं तो थ्री स्क्वायर हो गया। अब one thousand six hundred sixty four इसको देखो यहाँ पर one two three four five six seven, तो टू की पावर यहाँ भी हो गया हमारे पास सेवन इंटू यहाँ पर हो गया हमारे पास थर्टी, ये मिल गया। अब हम लोग सबसे पहले एच सी एफ की बात करेंगे तो एच सी एफ मतलब जो भी कॉमन हो, कॉमन टू है, इसमें पावर किसमें छोटी है, सेम है, तो सिंपल से इसी को लिख दो, और कुछ तो कॉमन है नहीं तो यही रहने दो। एल सी एम की बात करते हैं, L C M, L C M में भी यही रहेगा क्योंकि हाईएस्ट पावर लेते हैं, इसमें तो हाईएस्ट कुछ है नहीं, और जो बच रहा उसे वैसे ही लिख दो, इंटू थ्री की पावर टू इंटू हमने कर दिया यहाँ पर थर्टी। अब यहाँ पर देख पा रहे हो टू की पावर सेवन, टू की पावर सेवन मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास वन हंड्रेड ट्वेंटी एट, क्या हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी एट, और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास one thousand four hundred, one thousand four hundred नहीं, हाँ नहीं, fourteen thousand nine hundred seventy six आएगा, ठीक है, ये आएगा। आप कैलकुलेशन ज़रूर करना, ज़रूर से ज़रूर करना, ठीक है ना, ओके। तो अब यहाँ पर इसे वेरीफाई करोगे तो L C M into H C F, तो वन ट्वेंटी एट इंटू हमने कर दिया fourteen thousand nine hundred seventy six equals to, यहाँ पर है हमारे पास प्रोडक्ट ऑफ गिवन नंबर, ये दोनों one one five two into one six six four. आप ये भी खुद से कैलकुलेशन करना, देखना सेम ही आएगी। आई होप आपको यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर समझ में आ रहा है। अगर कहीं कोई डाउट है कमेंट करके ज़रूर पूछ लो, कोई दिक्कत है तो भी पूछो, कोई परेशानी हो, पीड़ा हो, कुछ भी हो कमेंट करके पूछो, और ना हो तो शेयर दबा के किया करो। अब क्वेश्चन नंबर फाइव में आ जाओ। Question five, using prime factorization find the H C F and L C M of this. Question five कह रहा है कि भैया इन तीनों को, इन तीनों का प्राइम फैक्टराइजेशन करके एच सी एफ और एल सी एम निकालो। बहुत सिंपल है, अभी जैसे आप लोगों ने किया था ना क्वेश्चन नंबर फोर में, बिल्कुल वैसे ही इसमें करो। सबसे पहले एट को देखो, टू से करो, टू फोर ज़ा, फिर टू से करो टू, फिर टू, फिर वन, यहाँ पर नाइन, इसको थ्री से करेंगे थ्री थ्री थ्री, यहाँ पर वन, ट्वेंटी फाइव, यहाँ पर फाइव से करेंगे फाइव फाइव ज़ा फाइव फाइव ज़ा, और यहाँ पर वन हो गया। यहाँ पे लिखा हमने एट इक्वल्स टू टू की पावर थ्री, यहाँ पे लिखा हमने नाइन इक्वल्स टू थ्री की पावर टू, और यहाँ पर हमने लिखा twenty five, twenty five equals to हो गया फाइव की पावर, यहाँ पर हो गया टू।
इतनी बात क्लियर हो गई। अब हमें एलसीएम और एचसीएफ चाहिए। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ बताओ, क्या इसमें कुछ भी कॉमन आपको दिख रहा है? इस वाले केस में कुछ भी कॉमन नहीं दिख रहा है, तो फिर एचसीएफ क्या होगा? जब भी कॉमन कुछ नहीं होता ना तो आप एचसीएफ वन लिख दो। क्या लिख दो? वन। क्यों वन? क्योंकि देखो यहाँ पर वन आ रहा है, वन का वन से करोगे, वन का वन से करोगे, देखो सिंपल सी बात है। या फिर ऐसे समझो ना, एट को वन से करोगे तो एट आएगा, सिंपल वन सब में लिखा जाता है। जब कभी भी हमारा एच सी एफ कॉमन ना मिले तो वन लिख दो एच सी एफ की जगह पे। अब एल सी एम की बात करें, एल सी एम में जो भी दिख रहा है सब लिख दो। टू की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर टू इंटू फाइव की पावर यहाँ पर हो गई हमारे पास टू। तो यहाँ पर हो जाएगा थ्री टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, थ्री थ्री ज़ा नाइन और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ये आ गया। और जब इसे सॉल्व करोगे वन एट डबल ज़ीरो मिल जाएगा और यही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फाइव के फर्स्ट पार्ट का हमारा answer. Now come to the second part. Second part is, second question is twelve fifteen twenty one. यहाँ पर है ट्वेल्व फिफ्टीन एंड ट्वेंटी वन, ये हो गया हमारे पास। अब करना क्या है, देखो यहाँ पर है ट्वेल्व है, फिफ्टीन है, ट्वेंटी वन है, ट्वेल्व फिफ्टीन ट्वेंटी वन। अब यहाँ पर हो गया थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ओके टू से कर दो, two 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 one, three five ज़ा फिफ्टीन, फाइव से कर दो वन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, ओ सॉरी थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी सेवन, मगर यहाँ पर ट्वेंटी वन है तो थ्री सेवन ज़ा सेवन, यहाँ पर वन। यहाँ पर हमने लिखा twelve equals to three into two into two, यहाँ पर है fifteen equals to three into five. अब यहाँ पर हमारे पास twenty one, twenty one equals to है हमारे पास थ्री इंटू सेवन, ये हो गया। गॉट इट। हम देख पा रहे हैं सभी में तीन तीन है, थ्री थ्री है, ठीक है। तो हम लोग बोलेंगे कि जो हमारा एच सी एफ है वो क्या है, थ्री है, और जो हमारे पास एल सी एम होगा वो क्या होगा, थ्री होगा, और जो सारे नंबर बच रहे वो ये टू, तो यहाँ पर टू इंटू टू, फिर फाइव इंटू हो गया हमारे पास सेवन, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा हो गया हमारे पास ट्वेल्व, ट्वेल्व इंटू सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, तो यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास फोर हंड्रेड ट्वेंटी। और ये हो गया क्वेश्चन सेकंड का हमारा सोल्यूशन। अब इसी के थर्ड पार्ट को देखो, यहाँ पर जो तीसरा है इसमें क्या कह रहा है, seventeen twenty three twenty nine, seventeen twenty three और यहाँ कर दिया हमने ट्वेंटी नाइन, ये हो गया क्लियर। ओके, तो देखो यहाँ पर twenty three seventeen twenty nine, इसको हम लोग कैसे कर सकते हैं। अगर सेवनटीन की बात करें तो ये सेवनटीन किसी से भी जाएगा नहीं, सेवनटीन सिर्फ सेवनटीन से जाएगा। तो हम लोग लिख सकते हैं सेवनटीन को सॉल्व करने में हमें प्राइम फैक्टर जो मिलेगा सिर्फ सेवनटीन होगा और साथ में वन होगा और कुछ भी नहीं होगा। गॉट इट। अगर ट्वेंटी थ्री को करो तो ट्वेंटी थ्री को भी सॉल्व करने में कुछ भी नहीं आएगा सिर्फ ट्वेंटी थ्री के अलावा। तो ट्वेंटी थ्री कर दिया, यहाँ पर ट्वेंटी थ्री कर दिया, यहाँ पर हो गया वन। अब बचा ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी नाइन हमारा जा सकता है किससे, ट्वेंटी नाइन से।
बस। तो यहाँ पर हो गया ट्वेंटी नाइन इक्वल्स टू कर दिया ट्वेंटी नाइन और यहाँ पर हो गया हमारे पास वन। ओके, अब हमें करना क्या है कि एच सी एफ फाइंड कर लेना है। एच सी एफ कुछ दिख रहा है, हमने क्या बताया था कि जब कभी भी कुछ ना दिखे तो वन लिख दो, और एल सी एम में क्या होता है, जो भी दिख रहा है सब उठा के लिख दो। फिर यहाँ पर हो गया सेवनटीन, ट्वेंटी थ्री और यहाँ पर हो गया ट्वेंटी नाइन, ये हो गया। इतनी बात क्लियर है। अब इसका मल्टीप्लाई करोगे तो eleven thousand three hundred thirty nine मिलेगा। अगर कुछ अलग आ रहा है तो आप मल्टीप्लाई खुद से करके देखो। देखो मल्टीप्लाई आप खुद से किया करो, कैलकुलेशन खुद से करो, सिर्फ मल्टीप्लाई ही नहीं, पूरी कैलकुलेशन खुद से करो। अब अभी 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 हमने किया है थर्ड वाला, ठीक है। अब फोर्थ में आ जाओ। जो फोर्थ है इसमें यहाँ पर है ट्वेंटी फोर, थर्टी सिक्स और है चालीस, ये है हमारे पास। अब देखो ट्वेंटी फोर हमारा ये किससे जाएगा, टू से जाएगा, टू से करो टू वन टू, फिर टू से करो सिक्स, फिर टू से करो थ्री, फिर थ्री, यहाँ पर वन, यहाँ पर थर्टी सिक्स, यहाँ पर करेंगे तो टू, टू वन जो टू, टू एट जो सिक्सटीन, फिर टू से करोगे टू नाइन जो एटीन, फिर थ्री से करेंगे थ्री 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 और यहाँ पर वन। अब यहाँ पर फोर्टी, ये टू से जाएगा ट्वेंटी, टू से गया टेन, फिर टू से गया फाइव, फिर टू से नहीं फाइव से जाएगा यहाँ पर वन। हमने देखा जब ट्वेंटी फोर को हमने सॉल्व किया तो हमें क्या मिला, टू के पावर थ्री इंटू हमें थ्री मिल गया, गॉट इट। अब यहाँ पर है हमारे पास थर्टी सिक्स, इसको जब हमने सॉल्व किया तो टू की पावर टू और यहाँ पर थ्री की पावर टू, यहाँ पर हमने कर दिया फोर्टी, जब इसको हमने सॉल्व किया तो टू की पावर थ्री इंटू हमने कर दिया फाइव, बस हो गया। अब इसे एलसीएम और एचसीएफ निकालो, पहले एचसीएफ निकाल लेते हैं। जो हमारा एचसीएफ आएगा वो क्या हो जाएगा, हमारा एचसीएफ इसमें देखो टू दिख रहा है, टू दिख रहा है और टू दिख रहा है, सबसे छोटा क्या है टू के पावर टू, ये हो गया एचसीएफ, ठीक है। एलसीएम की बात कर लेते हैं, एल सी और ये हो गया हमारे पास एम। हमारे पास जो एलसीएम है इसमें देखो सबसे बड़ी पावर क्या है टू में, टू की पावर थ्री है, टू की पावर हमने यहाँ पर थ्री कर दी, इंटू क्या बच रहा है थ्री बच रहा है, और फिर यहाँ पर थ्री का स्क्वायर भी है तो थ्री का स्क्वायर भी हो गया हमारे पास, है ना। एक सेकेंड, यहाँ पर आप देख पा रहे हो थ्री है, यहाँ पर भी थ्री है, इन दोनों में पावर किसकी ज़्यादा है, ये वाली, यहाँ लिखो और इसे काटो। यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है फाइव, तो यहाँ पर आ गया हमारे पास फाइव, गॉट इट। तो टू की पावर टू मतलब फोर, यहाँ पर आ जाएगा थ्री, टू टू जा फोर, टू जा एट, थ्री थ्री जा नाइन और यहाँ पर हो गया फाइव, यहाँ पर हो गया हमारे पास। ओके, तो अब यहाँ पर आ जाओ क्वेश्चन इसी के फिफ्थ में। यहाँ पर जो है वो है हमारे पास thirty seventy two four hundred thirty two, thirty seventy two four hundred thirty two. चलो थर्टी को करो, थर्टी करोगे तो ये टू से जाएगा, टू से करोगे फिफ्टीन, फिर ये थ्री से जाएगा, थ्री फाइव से हो जाएगा, फिर फाइव हो जाएगा, फिर यहाँ पर वन।
यहाँ पर हो गया सेवेंटी टू, यहाँ पर टू से करेंगे टू थ्री ज़ा सिक्स, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, फिर टू से करेंगे तो टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर टू से करेंगे टू नाइन ज़ा एटीन, फिर थ्री से करेंगे थ्री थ्री, यहाँ पर हो गया वन। यहाँ पर फोर हंड्रेड थर्टी टू हमें मिल गया। फोर हंड्रेड थर्टी टू को सॉल्व करो, किससे आएगा टू से, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, फिर टू से करो टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर टू से करो टू फाइव ज़ा टेन, टू फोर ज़ा एट, फिर टू से करो टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, थ्री नाइन ज़ा twenty seven, three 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 and one हो गया। चलो अब यहाँ पर देखो जब हमने थर्टी को सॉल्व किया तो हमें क्या मिला, टू इंटू थ्री इंटू फाइव। फिर हमने सेवेंटी टू को जब सॉल्व किया, फैक्टर निकाले तो हमें मिला टू की पावर थ्री, टू की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर टू। फिर हमने फोर हंड्रेड थर्टी टू को सॉल्व किया तो हमें क्या मिला, तब हमें यहाँ मिल गया one two three four four, two की पावर फोर और थ्री की पावर हमें थ्री मिल गए। Got it. अब हमें एच सी एफ फाइंड करना है, तो एच सी एफ हमारा क्या हो जाएगा, इसमें जिसकी छोटी पावर वही एच सी एफ, ये टू है सिर्फ तो ये हो गया, इसमें से ये हो गया हमारा थ्री, बस ये हो गया सिक्स। एल सी एम जिसकी हाईएस्ट पावर, तो यहाँ पर हो गया हमारे पास फोर, टू की पावर फोर इंटू यहाँ पर हो गया थ्री की पावर थ्री इंटू यहाँ पर हो गया हमारे पास फाइव, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारे पास टू टू ज़ा फोर, ठीक है, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा हो गया सिक्सटीन, ये आ गया थ्री थ्री ज़ा नाइन और नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन इंटू हो गया फाइव। आप इसका मल्टीप्लाई करोगे ना आप, तो यहाँ पर आपको मिलेगा टू थाउजेंड वन हंड्रेड सिक्सटी करके देख लेना, और यही हो जाएगा हमारे पास एल सी एम और ये हो गया हमारा एच सी एफ। तो क्वेश्चन नंबर हमारा five complete. Now come to the last question जो कि है six, twenty one twenty eight thirty six, twenty one twenty eight and thirty six. देखो ट्वेंटी वन जो है इसको सॉल्व करने के लिए आपको क्या करना है, सेवन नहीं थ्री से करो, थ्री सेवन ज़ा सेवन वन, ट्वेंटी एट हमारा टू से डिविजिबल है तो यहाँ पर आ जाएगा वन फोर, यहाँ पर सेवन फिर सेवन, यहाँ पर थर्टी सिक्स, फिर टू से टू वन टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू से करो टू नाइन ज़ा एटीन, फिर टू से करो नहीं थ्री से कर दो, थ्री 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 और वन। यहाँ पर ट्वेंटी वन इक्वल्स टू हो जाएगा हमारे पास three into seven, twenty eight equals to हो जाएगा हमारे पास टू के पावर टू इंटू सेवन, और यहाँ पर थर्टी सिक्स इक्वल्स टू हो जाएगा हमारे पास टू के पावर टू इंटू थ्री की पावर टू। यहाँ पर हमने क्या लिखा है, H C F highest common factor. Common क्या दिख रहा है इसमें, थ्री दिख रहा है, यहाँ थ्री दिख रहा है, यहाँ टू दिख रहा है, यहाँ टू दिख रहा है, यहाँ सेवन दिख रहा है, यहाँ सेवन दिख रहा है। हमें यहाँ पर कहीं भी कुछ कॉमन नहीं दिख रहा है, कुछ भी कॉमन ऐसा नहीं जो कि तीनों में हो, तीनों में होना चाहिए, नहीं है ना तो वन लिख दो बस। अब एल सी एम को देखो, एल सी एम हमने क्या देखा कि टू यहाँ पर भी है, टू यहाँ है, पावर इसमें भी टू है, यहाँ पर भी पावर टू है, तो भैया एक ले लो इनमें से कोई भी।
फिर हमने देखा थ्री यहाँ भी है, थ्री यहाँ भी, इनमें से पावर किसमें ज़्यादा है, स्क्वायर वाले में, तो स्क्वायर ले लिया हमने थ्री का। यहाँ भी सेवन, यहाँ भी सेवन, तो एक सेवन को बाहर ले लो। टू टू ज़ा फोर हो गया, थ्री थ्री ज़ा नाइन हो गया, इंटू हो गया सेवन, और इसको सॉल्व कर दिया टू हंड्रेड फिफ्टी टू हमें मिल गया। ये हो गया हमारे पास L C M and H C F. तो क्वेश्चन नंबर फाइव भी हमारा कंप्लीट हो गया। आई होप आपको यहाँ पर सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ रहे हैं। डाउट है कमेंट करो, डाउट नहीं है शेयर करो। हर एक बंदा पाँच पाँच लोगों को शेयर ज़रूर किया करे हर एक वीडियो को, ठीक है। शेयर करो भाई, शेयर करो और सब्सक्राइब कर लो। क्वेश्चन सिक्स पे आ जाओ। ये कह रहा find H C F and L C M of this and this and verify this. देखो यार ये जो क्वेश्चन है ये अभी देखो फोर्थ में भी किया है आपने, फाइव वाले में भी किया है, ये मान लो फोर्थ का ही एक पार्ट है, क्योंकि फोर्थ में भी हमारे पास दो नंबर थे, उनका H C F L C M निकालते थे और यहाँ पर वेरीफाई कर देते थे। वही काम यहाँ पर भी करना है। चलो तो हमारे पास जो नंबर है उन्हें हम लिख लेते हैं। सबसे पहले आप देख पा रहे हो नंबर हमारे पास है कौन से, एक सेकंड ज़रा पेज ले लेते हैं। ओके, तो हमारे पास जो नंबर है वो नंबर है, बट है क्या उसे देख लेते हैं। ये है फोर हंड्रेड फोर और नाइन्टी सिक्स, चार सौ चार है और छियानवे है, छियानवे। चलो फोर हंड्रेड फोर को पहले सॉल्व करो, प्राइम फैक्टर निकालो। टू से जाएगा, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, ज़ीरो टू, फिर टू वन ज़ीरो वन, ये वन ज़ीरो वन किसी से नहीं जाएगा, ये इसी से हो जाएगा। नाइन्टी सिक्स, ये टू से, टू फोर ज़ा एट, टू एट ज़ा सिक्सटीन, फिर टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट, फिर टू से करो, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू और यहाँ पर थ्री थ्री और यहाँ पर हो गया वन। यहाँ पर हमने लिखा फोर ज़ीरो फोर इक्वल्स टू, यहाँ पर लिखा टू इंटू टू इंटू हमने कर दिया वन ज़ीरो, यहाँ पर हो गया वन। यहाँ पर हमने लिखा नाइन्टी सिक्स इक्वल्स टू एक दो तीन चार पाँच, टू की पावर हो गई हमारे पास फाइव इंटू हमारे पास हो गया थ्री। क्लियर। अब सबसे पहले एच सी एफ निकालो, एच सी एफ हमने देखा इसमें कॉमन क्या है। अच्छा इसको पहले ऐसे लिखो, टू की पावर टू इंटू हमने लिख दिया वन ज़ीरो वन। हमने देखा यहाँ भी टू यहाँ भी टू, इन दोनों में पावर जिसकी कम है वो हमारा एच सी एफ। अब एल सी एम में आ जाओ, एल सी एम, यहाँ भी टू यहाँ भी टू, जिसकी पावर ज़्यादा वो एल सी एम। ओके, यहाँ पर है टू की पावर फाइव है, टू की पावर हमने फाइव लिख दी, इंटू ये थ्री बच रहा है और एक सौ एक, वन ज़ीरो वन इंटू यहाँ पर हो गया थ्री। यहाँ पर देख पा रहे हो फोर आएगा और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास कितना, ओके टू टू ज़ा टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ा हो गया हमारे पास थर्टी टू, थर्टी टू इंटू तीन सौ तीन हो गया। अब इसका हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें यहाँ पर मिल जाएगा वन, नहीं यहाँ मिलेगा nine thousand six hundred ninety six. ये क्वेश्चन हम लोग कर चुके हैं इसी वीडियो में किया, पिछला कोई क्वेश्चन था ऐसे ही सेम था। अरे देखो अरे भाई साहब, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर जो फोर है ना, फोर्थ का थर्ड देखो, नाइन्टी सिक्स फोर हंड्रेड फोर, यही तो वो है, और इसी को उठा के ये अलग से क्वेश्चन बना दिया है। कुछ अलग है क्या इसमें? बिल्कुल भी नहीं, सेम है दोनों ही क्वेश्चन, ठीक है। वही हमें लग रहा था कि हमने किया हुआ है। चलो अब ये हमारा सॉल्व हो गया, तो हमने देखा एच सी एफ फोर आया है, एल सी एम ये आ गया। हमें वेरीफाई करना है। वेरीफाई में क्या होता है, L C M into H C F, तो nine six nine six into हमने फाइव कर दिया, इक्वल्स टू हो गया हमारे पास फोर ज़ीरो फोर इंटू हो गया हमारे पास नाइन्टी सिक्स हो गया। अब मल्टीप्लाई करके देख लो भाई साहब, मल्टीप्लाई करके देखोगे ना तो आपको क्या मिलेगा, यहाँ पर मिलेगा थ्री एट सेवन, यहाँ पर मिल जाएगा एट फोर, और सेम यहाँ पर भी यही आएगा। आप करके देख लेना, शायद अलग आ रहा हो। अगर अलग आ रहा है दोनों में अलग अलग है, एक जैसा नहीं है, तो समझ लेना कैलकुलेशन में कुछ ना कुछ गड़बड़ हो गई है आपसे। क्या हो गया है, कैलकुलेशन में कुछ तो मिस्टेक हुई है, इसलिए अलग आ रहा है, वरना अलग नहीं आता। क्वेश्चन हमारा सिक्स कंप्लीट हो गया। Now come to the next question, question seven, two positive integer A and B. अब मज़ेदार क्वेश्चन आएंगे सेवन से, अभी तक तो बिल्कुल ऐसे ही थे, अब बढ़िया क्वेश्चन है। ये कह रहा है two positive integer A and B can be written as this and this, where x and y are prime factor, find H C F and L C M. अरे क्या ही मज़ा है यार इसमें, ये दो नंबर दे दिए गए, कहा जा रहा है इनसे एच सी एफ और एल सी एम निकाल के दिखा दो, क्या ही बताया जाए। अब इससे ज़्यादा आसान मिलेगा। देखो क्वेश्चन जो सेवन है इसमें कहा जा रहा है आपके पास एक नंबर है, इसके प्राइम फैक्टर दिए गए हैं ए की पावर, सॉरी क्या था, एक्स पावर थ्री और वाई पावर है हमारे पास टू, ये हो गया, और बी हो गया हमारे पास एक्स और वाई की पावर थ्री, ये हो गया हमारे पास। इतनी बात क्लियर हो गई। अब हमें करना क्या है, इससे एलसीएम और H C F, H C F निकालना है। तो एच सी एफ निकालने के लिए क्या करो, इसमें हाईएस्ट पावर जिसकी दिख रही है उसको छोड़ दो, जिसकी कम है उसे लिखो। यहाँ पर इसकी कम है तो ये हो गया हमारे पास एच सी एफ। इन दोनों में पावर किसमें कम है, वाई में, तो ये हो गया हमारे पास, ये लो, ये हो गया हमारे पास। अब एलसीएम की बात करते हैं, तो एलसीएम क्या होता है, जिसकी पावर ज़्यादा बड़ी वो हमारा एलसीएम। यहाँ पर एक्स की पावर थ्री और वाई की पावर थ्री, ये आ गया हमारा आंसर। अब बताओ इसमें कुछ था, कुछ था इसमें नहीं ना। Now come to the next question eight, the H C F of two number is this and their LCM is this, if one of the number is this find the other. अरे वाह, अब समझ लो यहाँ तक जो क्वेश्चन सेवन किया ना, ये वार्म अप था, अब यहाँ से खेल चालू हो रहा है, गेम जिसे बोलते हैं गेम। चलो क्वेश्चन ने कहा कि आपके पास एक एच सी एफ है, क्वेश्चन एट है, क्वेश्चन कह रहा है आपके पास एच सी एफ है, ठीक है, क्या कह रहा है एच सी एफ है, और एच सी एफ कितना है, ट्वेंटी थ्री है, ट्वेंटी थ्री। और कह रहा है आपके पास जनाब एल सी एम है, एल सी एम कितना है, L C M one thousand four hundred forty nine है। अब कह रहा है ये किसी दो नंबर के एल सी एम और एच सी एफ है, उनमें से एक जो नंबर है आपका, ठीक है, यहाँ लिख देते हैं फर्स्ट नंबर, फर्स्ट नंबर जो एक नंबर है वो है हमारे पास क्या, वो है हमारे पास seven hundred twenty, sorry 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 one hundred sixty one है, वन हंड्रेड सिक्सटी वन है, ठीक है। वो हमने सेकंड वाला नाइन्थ वाला नंबर देख लिया था। तो देख पा रहे हो कि क्वेश्चन ने कहा है कि आपके पास दो नंबर हैं जिसमें से एक नंबर गिवन है और एक और जो दूसरा नंबर होगा वो फाइंड करना है। जैसे यहाँ पर देखो दो नंबर थे, ठीक है, इसका हमने एच सी एफ और एल सी एम निकाला। अब क्वेश्चन है कह दिया कि भैया आप H C F L C M मत निकालो, हम निकाल के आपको देते हैं, आप इनमें से एक नंबर निकाल दो। एक नंबर गिवन दे दिया है, दूसरा कह रहा है फाइंड करके बताओ। तो कैसे फाइंड करेंगे, जैसे हम लोग वेरीफाई करते थे ना जिस फॉर्मूले से, H C F, H C F into L C M equals to होता है product of, product of two number, number, ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर बोलो या फिर प्रोडक्ट ऑफ गिवन नंबर। यहाँ पर गिवन नहीं तो प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर हमने लिखा। अब इसका मतलब समझो, इसका मतलब ये हो रहा है कि H C F into L C M जो होगा वो बराबर होगा दो नंबर के प्रोडक्ट के साथ, बस यही समझना। और इसको रट लो, इसको रट लो, ये पूरी एक्सरसाइज में लगेगा, हमने आपको पहले ही बता दिया था। अब देखो एच सी एफ है twenty three, twenty three, L C M है one thousand four hundred forty nine है, ये लिख दिया। प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, एक नंबर तो हमें पता है वन हंड्रेड सिक्सटी वन है, दूसरा नंबर हमें क्या पता है, नहीं पता, तो दूसरे नंबर को हम लोग यहाँ पर कुछ भी मान लेते हैं, या फिर लिख दो सेकंड नंबर, सेकंड यहाँ कर दिया हमने, नंबर लिख दिया। इतनी बात क्लियर समझ में आ रही। अगर चाहो तो यहाँ पर लेट कर लो, let second number, second number B, यहाँ पर एक्स वाई जेड जो भी करना है कर लो, ये आपकी मर्जी, गॉट इट। अब देखो यहाँ पर ये लिखा है twenty three into one thousand one hundred forty nine है, तो यहाँ लिखा twenty three into one four four nine, ये हमारा मल्टीप्लाई में इधर आ गया दौड़ के, तो ये डिवाइड में आ गया, तो वन हंड्रेड सिक्सटी वन हो गया, इक्वल्स टू हो गया सेकेंड नंबर। अब इसको सॉल्व कर लो और सेकंड नंबर आपको मिल जाएगा। ये हमारा जाएगा इससे नाइन टाइम, ठीक है, नाइन इंटू ट्वेंटी थ्री मतलब होता है दो सौ सात, बस आ गया। जो सेकंड नंबर होगा हमारा वो हो गया two hundred nine, sorry two hundred seven. तो क्वेश्चन नंबर एट हमारा कंप्लीट हो गया, समझ में आ गया आपको। बहुत सिंपल है यार ये, प्रैक्टिस करो, अगर दिक्कत आ रही एक दो बार वीडियो देखोगे सब समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन नाइन पे आ जाओ। ये कहता है H C F of two number is this and L C M of this, if one of the number is this find the other. Same question है, कह रहा है एच सी एफ और एल सी एम आपको गिवन है दो नंबर के, और दो नंबर के H C F L C M given है और उनमें से एक नंबर भी आपको गिवन है, आपको फाइंड क्या करना है, दूसरा नंबर। तो यहाँ पर क्वेश्चन नाइन है, हमें गिवन क्या है एच सी एफ, एच सी एफ गिवन है, एक मिनट देख लेते हैं कितना है। H C F of two number is one hundred forty five, one hundred forty five and L C M is, L C M is okay two thousand one hundred, two thousand one hundred seventy five. अब उन दोनों में से, अ, एक नंबर यहाँ लिख देते हैं फर्स्ट नंबर, जो पहला हमारा नंबर है question 9, okay the if one of the number is seven twenty, seven two five, seven two five. देखो पहला नंबर हमने इसे मान लिया, फाइंड हम लोग करेंगे किसे, सेकंड नंबर को। अभी हमने एक फॉर्मूला बताया क्या, L C M into H C F, H C F into H C F into L C M, कुछ भी बोल दो एक ही बात है। इक्वल्स टू क्या हो जाएगा हमारा, प्रोडक्ट ऑफ, प्रोडक्ट ऑफ यहाँ पर हो गया हमारे पास 2, ये हो गया हमारे पास नंबर। इतनी बात क्लियर हो गया। अब हमारे पास जो एच सी एफ है वो है 145 इंटू एल सी एम है 2175। प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, दो नंबर का प्रोडक्ट, एक नंबर हमें पता है 725, दूसरा नंबर हमें पता ही नहीं, तो इसको ऐसे लिख दिया सेकंड, यहाँ पर हो गया हमारे पास नंबर, गॉट इट। ये हो गया 145 इंटू 2175। अब भाई साहब यहाँ पर बैठे हुए हैं और यहाँ पर बैठे हुए दौड़ के ये इधर आ जाएंगे तो क्या हो जाएगा, डिवाइड में, मल्टीप्लाई में थे इधर आ गए तो डिवाइड में 725, यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास सेकंड, यहाँ पर हो गया नंबर। अब इसको इससे कैंसिल करोगे तो 3 टाइम जाएगा और 145 इंटू थ्री कर देंगे तो हमें यहाँ पर कितना मिल जाएगा, हमें यहाँ पर 435 मिल जाएगा और यही हो जाएगा हमारा सेकंड नंबर, सेकंड ये हो गया हमारा नंबर, ठीक है, या फिर बोलो अदर नंबर, जो भी बोलना है बोल दो, बट आंसर निकालो। तो क्वेश्चन नंबर 9 हो गया। Now come to the 10 question, question number 10। The HCF of two number is number A and B is 5 and the LCM is two thousand, sorry, 200. Find the product of A and B. अरे वाह, देखो कह रहा था HCF of two number, दो नंबर का HCF A and B, मतलब A और B एक हमारे दो नंबर है, जैसे कि यहाँ पर हमारे पास दो नंबर ये था ना, दो नंबर गिवन है, ये दो नंबर गिवन है, वही कह रहा है इन दो नंबर का A और B का जो HCF है वो है 5 है और LCM है ये है, तो कह रहा है कि इन दो नंबर का प्रोडक्ट निकाल दो। क्या निकाल दो, प्रोडक्ट। अरे बहुत सिंपल है, देखो आपसे कह दिया कि HCF पता है आपको, LCM पता है, आपको प्रोडक्ट निकालना है, तो क्या करोगे, ये फॉर्मूला रख दोगे, आंसर आ जाएगा। अभी बता देते हैं, नहीं समझ में आया अभी समझाएंगे, बिल्कुल अंदर घुसा देंगे आपके दिमाग में। तो क्वेश्चन जो 10 है ये कह रहा है कि भैया आपके पास दो नंबर है, एक नंबर है ए, दूसरा नंबर है बी, और इन दो नंबर का जो HCF है वो है जनाब 5, ठीक है, और जो LCM मोहतरमा है ये है हमारे पास 200 नहीं, ओके 200 ही है, ये हो गया। ओके, अब कह रहा है कि भैया क्वेश्चन ने कहा है कि HCF into HCF है, find the product of A B, A B का प्रोडक्ट फाइंड करो। फॉर्मूला आता है, हाँ, तो फिर लिखो फिर HCF into LCM equals to हो गया प्रोडक्ट, प्रोडक्ट ऑफ यहाँ पर हो गया टू नंबर, टू नंबर ये फॉर्मूला होता है प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, दो नंबर का प्रोडक्ट, दो नंबर हमारे पास क्या है, ए और बी है, यहाँ लिख दिया हमने A into B. H C F हमारे पास फाइव है, एल सी एम हमारे पास टू हंड्रेड है, फाइव टू ज़ीरो टेन हो गया, और यहाँ पर हो गया हमारे पास टेन थाउजेंड, ठीक है, टेन थाउजेंड नहीं वन थाउजेंड, और ये हो गया हमारे पास ए बी। अब ये आ गया हमारे पास ए बी। क्या कह रहा था कि जो नंबर है इन नंबर का प्रोडक्ट निकालो, इन नंबर का हमने प्रोडक्ट निकाला तो हमें वन थाउजेंड मिल गया, और यही हो गया क्वेश्चन नंबर टेन का हमारा सोल्यूशन। समझ में आ गया ना? तो जनाब एक चीज़ फिर से हम कहेंगे जाते जाते कि इस फॉर्मूले को रट लो, घोल के पी जाओ, चबा के खा जाओ, क्योंकि इस फॉर्मूले से ही Exercise 1B पूरी कंप्लीट होगी। हर क्वेश्चन में ये लगेगा, कहीं ना कहीं तो ये आ ही जाएगा। I hope आज का सेशन आपको समझ में आ गया। कहीं कोई डाउट है कमेंट करो, अगर नहीं डाउट है तो भी कमेंट करके बताओ कि भैया कोई डाउट नहीं, सब समझ में आ रहा है, और शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और इसकी लिंक आपको मिलेगी डिस्क्रिप्शन में।